हेलो स्टूडेंट, एक बार फिर आपका स्वागत है इस क्लास में, जिसमें हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास सिक्स की मैथमेटिक्स यूपी बोर्ड, जिसका चैप्टर पढ़ रहे हैं फोर सांख्यिकी। Exercise four A, four B, four C complete हम लोग इसमें पढ़ चुके हैं। एक बार ये रिवाइज करते हैं, फोर ए में क्या पढ़ा था, डाटा को असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना। फोर बी में क्या पढ़ा हमने, डाटा का जो गिवन डाटा होता है उसके टेलीग्राफ टेलीमार्क जो होते वो बनाना और बारंबारता बताना। और Exercise4c में हमने क्या पढ़ा था, पिक्टोग्राफ बनाना, बहुत ही आसान एक्सरसाइज थी। इसी प्रकार से अब Exercise4d में हम लोग सीखने वाले हैं bar graph. अच्छा, पिक्टोग्राफ जो हमने सीख ही लिया था तो bar graph की क्यों जरूरत पड़ गई? देखो bar graph क्या होता है, एक ड्राइंग है एक तरीके से, उसमें चित्र बनाने पड़ते हैं, उसमें समय ज़्यादा लगता है। दूसरा, सबको चित्र बनाने आते नहीं है, साफ सुथरे चित्र हम बना पाए ये सबको आता नहीं है। तो इसलिए और उस bar graph को थोड़ा यानी चित्रों द्वारा जो चीज़ें शो करती है उसको और सरल करना, कि हम और सरल किस तरीके से सीख सकें, इसलिए फिर क्या सीख रहे हैं अब हम लोग, bar graph यानी दंड आरेख। इसमें हम लोग क्या करेंगे, जो डाटा होगा उसको किसी खड़ी लाइन है या पड़ी लाइन है, खड़े आयताकार चौकोर होंगे या पड़े आयताकार चौकोर होंगे, इनके द्वारा शो करेंगे, कोई चित्र हमें बनाना नहीं है। अब इस प्रकार के जो ये दंड, ये दंड आरेख या bar graph है वो आप इस प्रकार सादा पेपर पर भी बना सकते हैं, नहीं तो आपके पास एक ग्राफ पेपर आता है उस पर भी बना सकते हैं। स्केल हमें यहाँ भी माननी पड़ेगी। इस किसी प्रकार का कोई भी ग्राफ बनाए, चाहे आप पिक्टोग्राफ बनाएं, चाहे आप bar graph बनाएं, चाहे आप पाई चार्ट बनाएं, किसी प्रकार का भी ग्राफ बनाएं, स्केल सभी में हमें कंसीडर करनी पड़ती है। स्केल हमेशा ऐसी कंसीडर करते हैं कि हमारा जो ग्राफ है ना बहुत बड़ा हो जाए जो पेपर से आउट हो जाए, और ना बहुत छोटा रह जाए जो देखने में फिर उसको अच्छा ना लगे या कोई आनंद ना आए। तो इस प्रकार से उसकी स्केल को मानते हैं, ना हमारा बड़ा ग्राफ है ना छोटा। तो समझते हैं Exercise4d जो हमने 4C में सीखा था उसी का दूसरा रूप है, क्योंकि वहाँ ये कहा गया था कि आप चित्रों द्वारा प्रदर्शित करिएगा, आप चित्र बनाने में टाइम ज़्यादा लगता है, सबको चित्र बनाने नहीं आते, तो उसी चीज़ को और सरल करने के लिए हम लोग सीखेंगे bar graph बनाना। तो bar graph किस प्रकार से होते हैं, इस प्रकार से पड़ी लाइन है या खड़ी लाइनों के रूप में आप bar graph बना सकते थे। Exercise4b में, 4D में जो क्वेश्चन दिए गए उनमें bar graph बने हैं, केवल आपको दिए गए क्वेश्चंस के आंसर लिखने हैं। देखिएगा यहाँ हमने चित्रों द्वारा सीखा था। bar graph के लिए आप पड़ी लाइनें भी बना सकते हैं। देखो रंगीन bar graph बनाए, आप भी कलर कर सकते हैं। आप किसी डायग्राम को जितने अच्छे तरीके से बनाएंगे उतना ही आपको पढ़ने में इंटरेस्ट आएगा, और आपने गंदा संदा बना दिया आपका इंटरेस्ट कम हो जाए। तो देखिए पढ़ते हैं Exercise4d का फर्स्ट क्वेश्चन। ये bar graph बना हुआ है, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान। किसी स्टूडेंट के इन सब्जेक्ट्स में प्राप्त किए गए नंबरों का bar graph दिया गया है। आप भी जो एग्जाम दें उसमें सभी सब्जेक्ट के नंबर लिखें, उन नंबरों को bar graph पे बनाना सीखें अपने स्वयं के रिजल्ट को, आनंद आएगा आपको। देखिएगा, पढ़ते हैं, आपने bar graph देख लिया, जीरो से लेकर के नब्बे मार्किंग तक इधर हमारा है। अगर bar graph हम पड़ा बनाएंगे यानी पड़ी लाइनें बनाएं तो ये जो आंकड़े हैं इस तरफ लिख लेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप जैसा चाहें वैसे बनाएं। ज़्यादातर हम लोग स्टैंडिंग में ही बनाते हैं, यानी खड़ी पट्टियां ही बनाते हैं। आयताकार पट्टियां उनके बीच की जगह बराबर होती है, इस प्रकार से बनाई जाती है। इनकी भी कुछ खासियत होती है, इसमें बुक में सब कुछ है, थोड़ा पढ़ भी लेना एक्सरसाइज करने से पहले। चलिए, उपयुक्त दंड आरेख को देखिए, चलो देख लिया। जो मोहित द्वारा वार्षिक परीक्षा में विभिन्न विषयों में प्राप्त किए गए अंकों को प्रदर्शित करता है। एक लड़का है, उसके द्वारा जो एनुअल एग्जामिनेशन होता है उसमें विभिन्न सब्जेक्ट्स में जो नंबर लाए हैं वो इसमें शो किए गए। दंड आरेख क्या सूचना प्रदर्शित करता है, अभी तो बताया ही। मोहित के द्वारा एनुअल एग्जाम में प्राप्त किए गए मार्किंग को शो करता है, इतना लिख देंगे। दूसरा, किस विषय में मोहित ने अधिकतम अंक प्राप्त किए, तो जो दंड ग्राफ सबसे ऊंचा है, जो आयताकार चौकोर सबसे ऊंचा जा रहा है, उसी सब्जेक्ट में उसने सबसे ज़्यादा मार्किंग प्राप्त की होगी। तो किस विषय में सबसे, मोहित ने सबसे अधिक अंक प्राप्त किए हैं, तो देखिएगा जो bar graph सबसे ऊंचा जा रहा है गणित का जा रहा है, और कितने प्राप्त किए तो उसके सामने इधर देखिएगा मिलाइएगा तो 80 गणित में नंबर प्राप्त किए हैं और कितने अंक प्राप्त किए ये पूछा नहीं गया। तो सेकंड तो हमने फर्स्ट तो बता दिया, सेकंड क्वेश्चन फर्स्ट का फर्स्ट तो ये बता दिया कि मोहित ने एनुअल एग्जाम में जो नंबर प्राप्त किए उनको bar graph में शो किया जा रहा है, ये फर्स्ट था। सेकंड में आप जवाब लिख दीजिएगा गणित, उसने गणित में सबसे अंक प्राप्त किए। अगर ये पूछा जाता कितने प्राप्त किए तो आप 80 लिख देते, हालांकि हमसे पूछे नहीं गए। किस विषय में कम अंक आए, तो ये बताने के लिए हमें ये देखना है कि सबसे छोटा bar graph कौन सा है। देखिएगा सबसे छोटा bar graph ये सामाजिक विज्ञान वाला ही है। सामाजिक विज्ञान और अंग्रेजी का लगभग एक जैसा दिखाई दे रहा है, लेकिन सामाजिक विज्ञान का छोटा है, अंग्रेजी का थोड़ा बड़ा है उससे। तो सबसे कम जो अंक उसने प्राप्त किए हैं वो किए सामाजिक विज्ञान, वो भी अंक उसने प्राप्त किए केवल 50। ठीक, तो इसमें थर्ड वाले में लिख देंगे आप सामाजिक विज्ञान, सामाजिक विज्ञान में उसने सबसे कम नंबर प्राप्त किए हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक विषय के नाम और उनके विषयों में प्राप्त किए गए अंक भी लिखिएगा। अंक भी अब आपसे पूछे जा रहे हैं, सभी विषय लिख दीजिएगा। चलो इसको हम करा रहे हैं, पहले हम विषय लिखते हैं हिंदी, ये यहाँ पर हमने इसके जो सब्जेक्ट थे वो मेंशन कर दिए। अब इनके मार्किंग देखिएगा, हिंदी में उसने अंक प्राप्त किए, सीधा लास्ट का हो रहा सिक्सटी के सामने, तो हिंदी में आप साठ नंबर लिख देंगे। उसके बाद अंग्रेजी में उसने प्राप्त किए साठ से कम है, तो एक तरीके से ये जो लाइन है आपकी पचास और साठ के बीच में आप पचपन लिख दीजिएगा, क्योंकि वो उतना सो तो किया नहीं तो पचपन पे लगभग होगा।
गणित में तो 80 है ही, 80 सीध में है। उसके बाद विज्ञान आपका 80 और 70 के बीच में है, तो आप लिखेंगे 75, और सामाजिक विज्ञान आपका 50 पर है। तो सभी विषय और उनके सामने उनके अंक हमने लिख दिए। तो ये जो bar graph आपका बना था, देखो ये बनाना आसान है, अलग-अलग चित्र बनाना थोड़ा कठिन है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन फर्स्ट हो गया। सेकंड क्वेश्चन पहुंचेगा, वहां भी bar graph बना हुआ है, कुछ भी आपको कोई चित्र बनाना ही नहीं, एक्सरसाइज आसान है। चलिए यहाँ पर भी एक निम्नलिखित आरेख बस 2000-2004 में सरकार द्वारा खरीदे गए गेहूं की मात्रा दर्शाई गई है। सरकार ने बस 2000 से लेकर के 2004 तक कितना गेहूं खरीदा है उसकी क्वांटिटी हमें यहाँ पर गिवन है, ठीक है। और पैमाना यहाँ दिया गया कि एक सेंटीमीटर लंबा अगर आप चौकोर बनाते हैं, आयताकार दंड बनाते हैं, तो वो 5000 टन गेहूं को शो कर रहा है, 5000 टन। अब एक टन में कितने कुंटल गेहूं होते हैं थोड़ी ये भी जानकारी कर लो, हो सकता है आपको ना मालूम हो, मालूम हो तो अच्छी, अच्छी बात है। चलिएगा, एक कुंटल, पहले आप चलिएगा कुंतल, एक कुंतल में 100 केजी वजन होता है, 100, 10 कुंतल, इसी प्रकार से 10 कुंतल मिलकर के बेटा बनाएंगे एक टन। 10 कुंटल वजन एक टन के बराबर होता है। और उन्होंने पैमाना माना है कि अगर आप एक सेंटीमीटर का इस प्रकार से ग्राफ बनाते हैं तो ये हमारा 5000 टन गेहूं को शो करेगा। 5000 टन को आप कुंटल में बदलने के लिए आप इसमें केवल 10 का गुणा कर दीजिएगा, क्योंकि एक टन में 10 कुंटल होते हैं तो 10 का गुणा कर देंगे, सभी वैल्यू आपकी कुंटल में चेंज हो जाएगी। क्लियर? तो अब आप ग्राफ को फिर देखिएगा बुक में, ये आपका गेहूं दिया गया 1000 टन में, 0 से 5, 10, 15, 20, 25 और 30 ऐसे बढ़ रहा है। वर्ष 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, ठीक ग्राफ बना हुआ। अब यहाँ नीचे क्वेश्चन दिए गए, इन्हें पढ़ते हैं, जवाब देते हैं। चलिए, उपयुक्त दंड आरेख पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ठीक दे रहे इस आरेख का पैमाना क्या है, ऊपर लिखा हुआ, इस आरेख का पैमाना 1 सेंटीमीटर बराबर 5000 टन। तो पहले सवाल का जवाब आप लिखोगे यहाँ पर, 1 सेंटीमीटर बराबर 5000 टन, ये इनका पैमाना। क्वेश्चन 2 का पहला पार्ट, क्वेश्चन 2 का दूसरा पार्ट देखिएगा। दूसरे हमसे पूछा गया किस वर्ष गेहूं की अधिकतम मात्रा खरीदी गई और कितनी खरीदी गई, तो कौन सा दंड आरेख पूछा जा रहा है, वर्ष 2004 वाला। और किसके सीध में जा रहा है, आप ध्यान से देखेंगे तो 30 के सीध में जा रहा है, तो गेहूं जो खरीदा गया 30,000 टन, हजार में है ये मात्रा, ठीक। तो वर्ष है 2004 और कितना गेहूं खरीदा हमने, तीस हजार, तीस हजार टन उस वर्ष गेहूं खरीदा गया है। क्लियर? किस वर्ष गेहूं की कम मात्रा खरीदी, न्यूनतम मात्रा किस खरीदी, तो देखिएगा कौन सा ग्राफ सबसे छोटा है, ये वाला वर्ष 2000 वाला, और इसमें केवल हमने 15,000 टन गेहूं खरीदा है। तो आप तीसरे वाले में लिख देंगे वर्ष 2000 है और जो गेहूं की मात्रा खरीदी गई पंद्रह हजार। बस 2000 में सबसे कम गेहूं सरकार ने खरीदा है। लास्ट सवाल है इसका, बस 2002 में गेहूं की कितनी मात्रा खरीदी गई? तो बस 2002 के सामने जो ग्राफ है वो सीध में जा रहा है 20 के। तो बस 2002 में हमने जो गेहूं खरीदा है या सरकार ने जो गेहूं खरीदा वो खरीदा है बीस हजार। क्वेश्चन दूसरा भी हो गया, कोई ग्राफ नहीं बनाना, ग्राफ बना बनाया था। इस एक्सरसाइज का भी देखिएगा, लास्ट क्वेश्चन है, ठीक, छोटी छोटी एक्सरसाइज है, एक एक्सरसाइज और इसमें शायद बची एक या दो, वो भी करा दी जाएंगी आपको बाद में। चलिए तीसरा क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित दंड आरेख किसी आवासीय विद्यालय में प्रवेश पाने वाले विद्यार्थियों की संख्या को दर्शाता है। कोई आपका, अ, ऐसा स्कूल है जिसमें बच्चे वहीं रह के पढ़ाई करेंगे, हॉस्टल टाइप, तो वहाँ कितने विद्यार्थी आ रहे हैं इसको उन्होंने आप bar graph से दर्शाया। और एक सेंटीमीटर का जो ऊंचाई का bar graph है इसमें सेंटीमीटर मानते थे, वहाँ चित्रों को मानते थे, एक चित्र बराबर इतने शिक्षार्थी, ठीक, जो भी है। तो यहाँ क्योंकि हमें ऊंचाई लेनी है तो एक सेंटीमीटर ऊंचा अगर आप ग्राफ बना, वो दंड आरेख बनाएंगे तो वो बता रहा दस शिक्षार्थी यानी दस स्टूडेंट उसको रिप्रेजेंट करेंगे। चलिए बस 2000, 2001, 2002, 2003 तक का इन्होंने डाटा लिया। चलिए सवाल पढ़ते हैं। ऊपर दिए आरेख को देख करके निम्नलिखित प्रश्नों को उत्तर दीजिए। बस 2001 में विद्यार्थियों की संख्या कितनी थी? उस हॉस्टल में या उस विद्यालय में पढ़ने वाले विद्यार्थियों की संख्या वर्ष 2001 में कितनी थी? तो 2001 का bar graph है 40 के सामने, ये शिक्षार्थियों की संख्या है, तो सच ये 40 के सामने जा रहा है, ये देखिएगा 40 का मतलब है 40 सेंटीमीटर है और एक सेंटीमीटर है 10 विद्यार्थियों के बराबर है, तो 40 सेंटीमीटर कितने बराबर हुआ? 400 विद्यार्थियों के बराबर, ठीक, ये ध्यान रखेंगे। तो क्वेश्चन थ्री, तो इसमें जो ये bar graph बना है वो उतनी ही लंबाई का ही उन्होंने बनाया, तो उसमें आप 10 का गुणा नहीं करेंगे क्योंकि एक सेंटीमीटर, ये देखिएगा एक सेंटीमीटर आपका उसी उतनी लंबाई का bar graph बनाया गया है, तो आप मल्टीप्लाई करके नहीं चलेंगे, ठीक है। जैसे हमने कहा था कि ये 40 को शो कर रहा तो 40 में आप 10 का गुणा और कर देंगे तो वो हो जाएगा जा करके आपका 400 नहीं 40 ही रहेंगे। चलिए इधर लिखा हुआ है, साफ साफ लिखा है, विद्यार्थियों की संख्या ही लिखी है। तो पहला सवाल है बस 2001 में शिक्षार्थियों की संख्या कितनी थी? तो बस दस, 2001 में शिक्षार्थियों की संख्या थी 40, तो इसमें फर्स्ट का जवाब आप देंगे। अगला है बस 2002 में शिक्षार्थियों की संख्या बस 2001 के शिक्षार्थियों की संख्या से कितनी अधिक, यानी 2001 और 2002 में विद्यार्थियों की संख्या का अंतर चाहिए हमें। तो 2001 में 40 है और 2002 में है 60, 40 और 60 इनका अंतर जब बताएंगे तो इसमें क्या है 20 आ रहा है, यानी 2002 में 2001 की अपेक्षा 20 विद्यार्थी अधिक थे वहां पर।
अंतिम क्वेश्चन है इसका कि अधिकतम शिक्षार्थियों की संख्या किस वर्ष थी, सबसे ज़्यादा किस वर्ष बच्चे पढ़ने आए, तो जो bar graph ऊंचा है वो बता दीजिएगा, वही 2000। तो इसका थर्ड का जवाब हो गया हमारा 2000। ठीक, इस प्रकार से Exercise 4d भी हमने कंप्लीट आपको समझाने की कोशिश की। आशा करता हूँ आपने ये भी bar graph भी सीख पाया होगा। अब अगली एक्सरसाइज में आप बनाएंगे bar graph. अभी Exercise 4d में bar graph बनवाया नहीं गया था, बना बनाया bar graph था, उसे पढ़ करके क्वेश्चंस के आंसर दिए गए। अगली एक्सरसाइज हम लोग सीखेंगे ये bar graph बनाना। ठीक, इस क्लास में इतना ही, दैट्स ऑल।